हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको sanji salwar की cutting सिखाऊंगी, वो भी पेपर में सिखाऊंगी क्योंकि अभी मेरे पास इस टाइप का कपड़ा नहीं आया है। तो मेरे कस जो वीवर्स हैं रेशम सिंह, उन्होंने कमेंट में लिखा था कि मैडम ये sanji salwar की cutting सिखाइए। तो मैंने कटिंग नहीं बताई थी, सिर्फ ऐसे ही समझा दिया था, लेकिन उसकी stitching बताई थी मैंने। तो अब मैं आपको इस पेपर में इसकी कटिंग बताऊंगी, ठीक है। जो बॉर्डर वाला कपड़ा होता है उसमें ये सलवार की कटिंग होती है, जिसमें चौड़ा बॉर्डर होता है नीचे की साइड में, ठीक है। तो वो हम आज आपको सिखाएंगे। तो ये देखिए बॉर्डर मैंने बना लिया है। अगर पतला बॉर्डर है तो उसको आप कट करके लगा सकते हैं पोंचे पे, अगर चौड़ा बॉर्डर है तो उसको आप कट नहीं कर सकते हैं। अगर कट करेंगे तो कपड़ा पूरा वेस्ट हो जाएगा, तो इसलिए हम इसको आधा ही कटिंग करेंगे। तो इस तरीके से हमने फोर फोल्ड कर लेना है, ठीक है। तो सबसे पहले हमने मेजरमेंट देखना है। हमारी थर्टी सिक्स इंच की लेंथ है सलवार की, तो तीन इंच हम प्लस करेंगे तो हमारा थर्टी नाइन इंच हो जाएगा। और एट इंच हमने बेल्ट के लिए निकालना है, ठीक है। एट इंच हम माइनस कर देंगे तो हमारा जो लेंथ है थर्टी वन इंच आ जाएगा। तो इस हिसाब से हमने इसकी कटिंग करनी है। तो जितनी भी आपकी सलवार की लेंथ है छत्तीस, अठतीस, चालीस, तो आप इसी मेथड से आप इसको कटिंग करेंगे, ठीक है। तीन इंच प्लस करके और एट इंच माइनस करके, ठीक है। तो इस तरीके से हमने कटिंग कर देनी है। नीचे से हम मान लेते हैं कि हमारा थर्टी वन इंच लेंथ है, ठीक है, और ऊपर से हम एट इंच की बेल्ट, बेल्ट पे निशान लगा देंगे, ठीक है। इस तरीके से हमने एट इंच की बेल्ट पे निशान लगा दिया। तो ये हमारी बेल्ट है एट इंच की, ठीक है। इसकी चौड़ाई है और लंबाई हमने अपने साइज़ के हिसाब से रखनी है, ठीक है। छत्तीस के हिसाब से आप बेल्ट तेईस या चौबीस इंच रख सकते हैं। तो हमारा सात इंच पहुंचा है, उसमें हम दो इंच प्लस करेंगे मार्जिन के लिए। तो यहाँ पे टोटल हमने नौ इंच ले लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम नौ इंच का पोंचा ले लेंगे। हमारा जो मार्जिन है वो भी बीच में ही आ जाएगा। तो यहाँ पे हमने सात इंच पे निशान लगाया और दो इंच हमारा एक्स्ट्रा है, टोटल नौ इंच है, ठीक है। नीचे हम सात इंच पे निशान लगाएंगे और ऊपर से भी हम सात इंच पे ही निशान लगा देंगे, ठीक है। इस तरीके से आपने निशान लगा लेने हैं। तो इसकी आपने कटिंग नहीं करनी है, इसको ज्वाइंट ही रहने देना है, ठीक है। तो इस तरीके से आपने निशान लगा लिया और यहाँ पे हमने आसन रखना है। आसन हम साढ़े नौ या दस इंच रख सकते हैं। अगर लेडी खुला आसन पहनना चाहती है तो दस इंच रख लें, नहीं तो साढ़े नौ इंच ही काफ़ी है। तो ठीक है, यहाँ पे हमने दस इंच आसन रखा है और ये हमारे कुंदे हो गए और ये हमारे पोंचे हो गए। अगर आप बीच में ये मैंने निशान लगाया है, ठीक है, सात इंच का, इसको सेपरेट कर देंगे तो आपके कुंदे और पोंचे सेपरेट दिखने लग जाएंगे। तो ये हमारा दस इंच का आसन है, ठीक है।
तो यहाँ पे हमने बेल्ट निकाल दी, ठीक है। बेल्ट हमने तेईस इंच की रख लेनी है और इस हिसाब से हमने इसकी कटिंग कर देनी है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी तेईस इंच की बेल्ट हो गई। अब हम इसको कटिंग कर देंगे, ठीक है। अगर आपने सलवार थोड़ी खुली बनानी है तो यहाँ से आप जॉइंट भी लगा सकते हैं। ये वाला जो हिस्सा है ये कटिंग करके बचेगा, ये वेस्ट होता है, तो यहाँ पे आप इसको जोड़ लगा करके इस सलवार को खुला भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने इसका सेंटर ले लेना है, ठीक है। जो इकतीस इंच हमने लेंथ रखी है उसका हम सेंटर ले लेंगे यहाँ पे। यहाँ पे सेंटर लेने के बाद और हम जो नाइन इंच हमने पोंचे में लिया था उसके साथ हम इस तरीके से ऐसे मिला देंगे, ठीक है। तो अगर आपने जोड़ लगाना है तो सेंटर से कटिंग करेंगे, अगर नहीं जोड़ लगाना है तो दस इंच का आसन ही काफ़ी है, ठीक है। तो इस तरीके से हम कटिंग कर देंगे इसकी। और मैं आशा करती हूँ कि आपको मेरा समझाना समझ में आता होगा, ठीक है। मुझे मुझे मतलब जिस तरीके से मैं समझा रही हूँ तो आप समझ सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हमने कटिंग कर देनी है। ये बेल्ट हमारी कटिंग कर लेनी है हमने। तो जो ऊपर वाला कपड़ा है वो आप पोंचे में यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इस हिसाब से हमने तेईस इंच की बेल्ट कट कर लेनी है, ठीक है। अभी मेरे पास इस टाइप का कपड़ा नहीं आया था, नीचे बॉर्डर वाला आए थे, लेकिन मैंने वो Stitching करके सिखा दी थी, लेकिन मैंने वीडियो नहीं बताई थी। लेकिन रेशम सिंह ने अभी मुझे कमेंट में कहा है, तो इसलिए मैं ये पेपर पे कटिंग करके बता रही हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से जो साइड से कपड़ा बचा है उसका हम इस तरीके से जोड़ लगा देंगे, ठीक है। ऐसे हमने जोड़ लगा लेना है और यहाँ पे हमने दस इंच का आसन रखना है, जितना भी आप रखना चाहें, दस इंच, नौ इंच, ठीक है। इस तरीके से अपने आसन रखते हुए जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कट कर देंगे और इतना कपड़ा हमारा बढ़ जाएगा, इससे सलवार जो है खुली हो जाएगी, ठीक है। अगर आप लगाना चाहते हैं तो लगा लें, नहीं तो आपकी मर्ज़ी है, आप इतना ही रहने दें, ठीक है। तो इस हिसाब से आपने कटिंग कर लेनी है। तो ये जो सलवार है इसकी कटिंग हो चुकी है। और अब हमने क्या करना है, अगर आपने कुंदे और पोंचे सेपरेट दिखाने हैं तो यहाँ पे आप छोटा सा कट लगा लेंगे। सात इंच पे जो हमने पोंचा रखा था, नीचे भी कट लगाएंगे, ऊपर भी कट लगाएंगे। अब इसको हम इस तरीके से पकड़ के आ, सिलाई कर देंगे, तो जिससे हमारे जो पोंचे हैं और कुंदे हैं वो अलग-अलग दिखने लग जाएंगे, ठीक है। और हमें कटिंग करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस तरीके से आपने फोल्ड करते हुए, कट से कट को पकड़ते हुए और यहाँ पे आप सिलाई लगा देंगे।
ठीक है, इस तरीके से आपने सिलाई लगा देनी है और यहाँ पे भी दूसरी साइड में भी सिलाई लगा देनी है। ठीक है, टोटल आपकी चार सिलाइयाँ लगेंगी और कुंदे और पोंचे आपके अलग अलग दिखने लग जाएंगे। और उसके बाद आपने आसन जोड़ना है और आसन जोड़ने के बाद आपने बेल्ट को फिट कर देना है। तो ये देखिए मेरी cutting हो चुकी है सलवार की। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching.